है दोस्तों। तो आज का current affairs का टेस्ट शुरू करते हैं। पहला सवाल दिया हुआ है आपके सामने, वर्ष 2019 के लिए अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं अभिजीत बनर्जी, एस्टर डेफ्लो और माइकल क्रेमर। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, इन तीनों को ही संयुक्त रूप से 2019 में अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। आंसर जैसा कि आपको सामने दिख रहा है, एक, दो और तीन सभी सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश की सरकार ने दुष्कर्म के मामलों में मृत्युदंड की सजा देने का फैसला किया? Which country's cabinet has approved the law of include death penalty as the highest punishment for rape cases? Options आपको दे रखे थे इसमें भारत, चीन, श्रीलंका व बांग्लादेश, जिसमें से सही उत्तर है बांग्लादेश। आपको दिख रहा होगा, उम्मीद करता हूं आप इसको ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने फ्रेंच ओपन 2020 पुरुष एकल यानी कि पुरुषों का सिंगल्स खिताब जीता, मेंस सिंगल्स? नोवाक जोकोविच, रॉजर फेडरर, राफेल नदाल या फिर डोमिनिक थिएम। तो इसमें से सही जवाब है राफेल नदाल। और इसमें मैं आपको एक्स्ट्रा बताना चाहता हूं दोस्तों, 2020 में कितने आपको ग्रैंड स्लैम होते हैं? चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, US Open, Wimbledon और फ्रेंच ओपन। बाकी के तीनों जो हैं वो एक ही शख्स ने जीते हैं, वो है नोवाक जोकोविच। सिर्फ एक फ्रेंच ओपन होता है जो वो राफेल नदाल ने जीता था। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने बैटरी चलित वाहनों पर रोड टैक्स में छूट दी है? तो वो दिल्ली है। केजरीवाल सरकार ने रोड पर जो भी बैटरी चलित वाहन चलते हैं उनको रोड टैक्स में छूट दी है, जिससे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा उनका प्रयोग करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री ने किस व्यक्ति को सम्मानित करने के लिए सौ रुपये मूल्य वर्ग का स्मारक सिक्का जारी किया? सौ रुपये मूल्य वर्ग का स्मारक मतलब क्या होता है बच्चों, कि एक मतलब सिंबलाइज करा गया उस सिक्के को, ठीक है, वो चलन में नहीं है, लेकिन सौ रुपए का सिक्का उनके नाम पर एक जारी किया गया था, वो है विजय राजे सिंधिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने सभी एफसीआरए खाते खोलने के लिए किस बैंक को नामित किया है? अभी थोड़े ही दिन पहले और सभी बैंक को इस पे रोक लगाकर सिर्फ एक बैंक, वो है एसबीआई, भारतीय स्टेट बैंक को नामित किया गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। किस संगठन ने state of climate services 2020 report जारी की है? तो आपको दिख ही रहा है क्लाइमेट की बात हो रही है दोस्तों, तो फिर ये क्या होगा? वर्ल्ड क्लाइमेट ऑर्गेनाइजेशन ही होगा, है ना, तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र की तरफ से जारी एक ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार जलवायु आपदाओं से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देशों में भारत किस स्थान पर है? तो आपके सामने ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको पता है जितनी भी खतरनाक चीज़ें हैं उसमें इंडिया ऊपर ही रहता है, ठीक है, और जो अच्छी चीज़ें हैं उसमें नीचे। तो ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि किसी की बुराई कर रहा हूँ, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ ये आपके ध्यान में रहना चाहिए। अगर कोई बहुत ज़्यादा जैसे कि बिजनेस फ्रेंडली कंट्री है तो उसमें न्यूजीलैंड फर्स्ट नंबर पे आता है, फिर सिंगापुर आता है ना, तो इस तरह से उसमें इंडिया का काफ़ी नीचे नंबर है। तो इसी तरह से यहाँ पर जो खतरनाक चीज़ है कि जलवायु आपदा हो रही है तो यहाँ तीसरे स्थान पर भारत है, ठीक है।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने नौकरियों में 33% महिला आरक्षण को मंजूरी दी है? तो वो है पंजाब सरकार ने। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। किस केंद्र या राज्य सरकार ने हाल ही में जल परीक्षण के लिए मोबाइल वैन सेवा शुरू की? बिहार, झारखंड, हरियाणा या दिल्ली? सही जवाब है हरियाणा, आपको दिख रहा होगा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने देश में पहला हर घर जल गौरव का ये गौरव हासिल किया है? तो वो है गोवा, आपको दिख गया होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। इस रोज योजना का नाम बताइए जिसके तहत केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पात्र किसान परिवारों को पहले की दो हेक्टेयर भूमि के विस्तार की मंजूरी दे दी है, भले ही उनकी भूमि का आकार अनु कुछ भी हो, चाहे वो एक हेक्टेयर हो, लेकिन उसको वो उन्होंने दो हेक्टेयर मानकर उनको किसान सम्मान निधि योजना के तहत फायदा पहुंचाया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय राजनेता जिसने आर्डेन मैक्सिकाना डेल अगुएला एग्जेटिका, ये ऑर्डर ऑफ एग्जैक्ट ईगल है, ठीक है, ये दिया जाता है विदेशी नेताओं को, ये प्रतिभा पाटिल जी को दिया गया था। किसको दिया गया बच्चों? प्रतिभा पाटिल जी, जो हमारे देश की महिला राष्ट्रपति रह चुकी हैं। उस स्थान का नाम बताइए जहां हाल ही में चतुर्भुज सुरक्षा संवाद यानी कि क्वाड, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी बैठक हुई, तो वो है बैंकॉक, थाईलैंड। भारतीय संविधान में सम्मिलित अनुच्छेद 370 किस राज्य को विशेष दर्जा देता है? यहाँ है लिखा है लेकिन अब ये देता था हो गया है, तो वो था जम्मू कश्मीर। मूल रूप से अनुच्छेद 370 से संबंधित किसी एक मामले को छोड़कर संसद की विधायी शक्तियों को प्रतिबंधित करता है। ये पहले नहीं वहां पर लागू होता था बेटा। तो ये कौन सा है? रक्षा, विदेश मामले और संचार तो पूरे कंट्री में एक थे, लेकिन बाकी जो सारे हैं ये जम्मू कश्मीर के अलग चल रहे थे, जो कि 370 धारा अनुच्छेद जो है उसको खत्म कर देने पर ये सारे समान हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस भाग में अनुच्छेद 370 के प्रावधान को 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान में शामिल किया गया? वो है भाग एक सौ, भाग सिर्फ 21 है, 100 नहीं है बच्चों, सॉरी, 21 जो है ten ten one, twenty one में होता है ये। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना यानी पीएमकेपीवाई के तहत छोटे और सीमांत किसानों, व्यापारियों या छोटे दुकानदारों को कैबिनेट द्वारा 31 मई 2019 को कितने रुपए की पेंशन दी जा रही है? 3000 रुपए की। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी ट्रिपल बी एक स्थिर आउटलुक के साथ छह देशों की बैंक को दीर्घकालिक आईडीआर प्रमाणित किया है। तो आईडीआर में डी क्या होता है बेटा? इंटरनेशनल डिफॉल्ट रेटिंग दी है उनको, इन बैंकों को। ठीक है, आखिरी क्वेश्चन पर चलते हैं। उस बैंक का नाम बताइए जिसने एशिया और प्रशांत क्षेत्र में विकास का विस्तार करने के लिए निजी क्षेत्र में निवेश प्रवाह को बढ़ाया जा सके, इसके लिए बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी है एक एमआईजीए के साथ हाथ मिलाया है। तो आपको पता होना चाहिए एशिया की बात हो रही है तो एशियाई विकास बैंक यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी होगा इसका आंसर, और वही है। इसी के साथ आज की वीडियो समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बनाते हैं क्योंकि ये जो मैंने एक पेड सब्सक्रिप्शन ले रखा है, उसी में से मैं आपको दे रहा हूँ। और इस ये बहुत ही जानी मानी सब्सक्रिप्शन यानी कि ऐप है जिससे कि मैं आपको पढ़ाता हूँ, मैं खुद पढ़ता हूँ, आपको भी बताता हूँ, शेयर करता हूँ। जो भी पैसे खर्च करता हूँ उसकी कोई चिंता नहीं है, लेकिन जो पैसे मैं खर्च कर रहा हूँ उससे मैं भी सीखूँ और और आप सब भी सीखें, मैं यही चाहता हूँ। तो ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहिए मेरे साथ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और वीडियो अच्छी लगी, मेहनत है हो रही है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।